माफिया Atique Ahmed और उसके भाई अशरफ की हत्या की वारदात के बाद सियासत भी तेज हो गई है। एक तरफ यूपी के सीएम ने घटना का संज्ञान लेते हुए उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए हैं और 3 सदस्यीय न्यायिक आयोग के गठन की घोषणा भी की है। वहीं विपक्ष इस घटना को लेकर सरकार पर हमलावर है। समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने ट्वीट कर कहा है, यूपी में अपराध की पराकाष्ठा हो गई है और अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। जब पुलिस के सुरक्षा घेरे के बीच सरेआम गोलीबारी करके किसी की हत्या की जा सकती है तो आम जनता की सुरक्षा का क्या? इससे जनता के बीच भय का वातावरण बन रहा है। ऐसा लगता है कि कुछ लोग जानबूझकर ऐसा वातावरण बना रहे हैं। वहीं AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने भी यूपी सरकार पर हमला बोला है। एक ट्वीट में ओवैसी ने कहा है, अतीक और उनके भाई पुलिस की हिरासत में थे, उनके हाथों में हथकड़ियां लगी हुई थीं, जय श्री राम के नारे भी लगाए गए। दोनों की हत्या योगी के कानून व्यवस्था की नाकामी है। एनकाउंटर राज का जश्न मनाने वाले भी इस हत्या के जिम्मेदार हैं। जबकि कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा है, हमारे देश का कानून संविधान में लिखा गया है, यह कानून सर्वोपरि है। अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, मगर देश के कानून के तहत होनी चाहिए। यूपी के पूर्व सीएम और बीएसपी प्रमुख मायावती ने भी घटना को लेकर यूपी कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं और सुप्रीम कोर्ट से इस मामले में खुद से संज्ञान लेकर कार्रवाई करने की मांग की है। राष्ट्रीय लोकदल और राज्यसभा सांसद जयंत चौधरी ने भी इस हत्याकांड को लेकर उत्तर प्रदेश में जंगल राज बताया है। हालांकि इस घटना में शामिल तीनों हमलावर गिरफ्तार कर लिए गए हैं और सरकार ने जांच के आदेश भी दे दिए, लेकिन माफिया के मर्डर पर सियासी बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रही।